दोस्तों, आज हम बात करते हैं कि audio video recording, WhatsApp chat या फिर फेसबुक मैसेंजर में की गई चैट या किसी और ऐप के अंदर जैसे सिग्नल वगैरह आए हुए हैं उसमें की गई चैट की क्या इंपॉर्टेंस है, ये जेन्युइन कब होती है, कोर्ट में इसे कैसे पेश करते हैं, किस सेक्शन की एप्लीकेशन लगाते हैं, सर्टिफिकेट कोई लगाना तो कैसे लगाते हैं, पुलिस इसको अपनी कस्टडी में कैसे लेती है, अगर कोई थर्ड पार्टी अपना एविडेंस के रूप में इसको अपना डिवाइस दे तो वो कैसे पैसे ले, अगर पुलिस आपसे नहीं ले तो फिर आप कोर्ट में कैसे इसको एप्लीकेशन लगा कर देंगे, ये कब मान्य नहीं है, और भी बहुत सारी चीज़ें जो कि इसकी सावधानी से जुड़ी हुई है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Advocate Dheeraj Kumar, आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, कोई भी केस आपको जीतना है तो उसके लिए ज़रूरत होती है एविडेंस की। एविडेंस यानी कि सबूत। बिना सबूत के आप कोई भी केस नहीं जीत सकते। एविडेंस एक्ट सेक्शन 61 कहता है कि एविडेंस दो प्रकार के होते हैं, एक होता है प्राइमरी एविडेंस, दूसरा होता है सेकेंडरी एविडेंस। प्राइमरी एविडेंस होता है फर्स्ट एविडेंस, जो कि जेन्युइन होता है, ज़्यादा सबसे ज़्यादा सुनवाई उसी की होती है। सेकेंडरी होता है उससे थोड़ा सा कम लेवल का। अब सेक्शन 62 प्राइमरी एविडेंस को डिफाइन करता है और सेक्शन 63 सेकेंडरी एविडेंस को डिफाइन करता है। प्राइमरी एविडेंस जैसे कि कोई डॉक्यूमेंट्री एविडेंस हुआ, कोई डॉक्यूमेंट्स, कोई एग्रीमेंट, कोई भी किसी के बीच हुआ या किसी ने कुछ लिख कर दिया, वो फर्स्ट एविडेंस में आता है। ऐसे ही आपकी ऑडियो वीडियो रिकॉर्डिंग और चैट, ये भी प्राइमरी एविडेंस में ही आती है। सेकेंडरी एविडेंस होता है जैसे कि उस डॉक्यूमेंट की कोई कॉपी, मतलब वो जेन्युइन नहीं है। ऐसे ही ऑडियो वीडियो रिकॉर्डिंग की कोई कॉपी, कॉपी जो कि जेन्युइन नहीं हो। अब दोस्तों बात करते हैं, आपने नॉर्मली सुना होगा पुलिस में आप जाते हैं या फिर कोर्ट में जाते हैं, कई बार कोर्ट भी मना कर देते हैं कि मैं इस एविडेंस को नहीं मानते या वकील साहब इसको हम नहीं कंसिडर करते, तो ऐसी बातें बना जाते हैं और मैंने देखा कि क्लाइंटों के मन भी टूट जाते हैं। काफ़ी सुनने में आता है कि पता नहीं जेन्युइन होता है नहीं होता, कौन मान, कोर्ट इसको मानेगी नहीं मानेगी। तो दोस्तों बिल्कुल भी डरे और घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपका जो एविडेंस है, प्राइमरी एविडेंस है, आप अगर कोई आपको ये बात कहे या आनाकानी करे तो सेक्शन 62 एविडेंस एक्ट उसको पढ़ा दीजिए। उसमें साफ लिखा हुआ है कि प्राइमरी एविडेंस में ये इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस आते हैं। कोर्ट जब जजमेंट देती है तो उनको ये कंसिडर करना ही होता है, बिना कंसिडर किए जजमेंट पास ही नहीं कर सकते। इसलिए अगर कोई आपको डराता है तो उनकी बातों में ना आए और अपने एविडेंस पर टिके रहें और बिल्कुल भी डर कर समझौता नहीं करें, क्योंकि वे आपको दबाते हैं सिर्फ इस बात के लिए कि आप दब जाए, डर जाए और समझौता कर लें। अब बात करते हैं कि जेन्युइन कब होता है। देखिए, एविडेंस जेन्युइन जब है जब वो उसी जगह बना हो जहाँ पर उसे पैदा किया हो और वहाँ से हटा नहीं हो। जैसे आप मोबाइल में कोई रिकॉर्डिंग करते हैं तो मोबाइल के अंदर मेमोरी होती है। मेमोरी एक तो फ़ोन के अंदर होती है, एक मेमोरी कार्ड के अंदर होती है। जब आप उसमें कोई वीडियो, ऑडियो या फ़ोटो खींचते हैं तो उसके अंदर एक आईडी जनरेट हो जाती है। जैसे आप डिटेल में जाते हैं तो उसका एक नंबर मिलता है।
तो जब वो फोरेंसिक लैब में जाती है तो पता लगता है कि ये चीज़ यहाँ पैदा हुई है। लेकिन अगर आप कोई चीज़ कॉपी करके उसमें डालते हैं तो फोरेंसिक लैब से ये भी पता लग जाता है कि ये चीज़ यहाँ पैदा नहीं हुई है, ये कॉपी करके इसमें डाली गई है। तो जो चीज़ उसके अंदर पैदा हुई है और फोरेंसिक लैब में आती है कि हाँ ये यहीं बनी है, तो वो जेन्युइन है। मतलब ये कि वो सच के सच में ही वो चीज़ बनी है और उसकी क्वालिटी ज़्यादा अच्छी है। तो ऐसे में कोर्ट उसको कंसिडर करती है और उसके बेस पर सामने वाली पार्टी को सजा भी हो जाती है। अब इसमें बात करते हैं कि ऑडियो रिकॉर्डिंग की। देखिए, ऑडियो रिकॉर्डिंग में थोड़ा सा डाउटफुल होता है, क्योंकि उसमें आजकल जैसे कि आप जानते हैं एक्टर और एक्ट्रेस की भी मिमिक्री होती है, तो क्या पता कोई सामने वाली पार्टी की मिमिक्री कर दी गई हो, तो इस चीज़ के लिए भी ऑब्जेक्शन उठते हैं कि जी इसकी आवाज़ नहीं है, इस जैसी आवाज़ तो कोई व्यक्ति या कोई औरत पकड़ी गई है और उसकी आवाज़ रिकॉर्ड की गई है। कि जैसे आप किसी को दिखा दें कि कोई सामने वाली पार्टी से बात करके और हमारे बारे में कह रहा है कि हमने उसको झूठा फंसाया है। तो जहाँ तक हो सके आप वीडियो रिकॉर्डिंग पर ध्यान दें, ऑडियो रिकॉर्डिंग को थोड़ा सा अवॉइड करें, क्योंकि वीडियो रिकॉर्डिंग में सामने वाले बात व्यक्ति के हाव भाव आते हैं, उसके लिपसिंग आ जाते हैं, तो उससे पता लगता है कि इसमें ये वही बात बोल रहा है। अब बात करते हैं कि इसको कोर्ट में पेश कैसे करते हैं। देखिए, व्हाट्सएप वगैरह चैट है तो उसकी स्क्रीनशॉट हम लगा देते हैं, साथ में हम कोर्ट के अंदर एक एप्लीकेशन भी लगा देते हैं। जैसे कि अगर कोई क्रिमिनल केस है तो 91 सीआरपीसी में एप्लीकेशन लगाते हैं। अगर कोई सिविल टाइप का केस है या फिर फैमिली कोर्ट में कोई केस चल रहा है जैसे कि डिवोर्स वगैरह का, तो उसमें हम 151 सीपीसी में एप्लीकेशन लगाते हैं। इस तरह से कोर्ट पुलिस को डायरेक्शन देकर हमारी चैट व्हाट्सएप से या फेसबुक मैसेंजर से मंगाती है और जो हमने स्क्रीनशॉट लगाई हुई है उसके वो टैली हो जाती है। अब बात करते हैं ऑडियो और वीडियो रिकॉर्डिंग की। इसको हम कोर्ट में कैसे पेश करते हैं? इसमें देखिए, हम नॉर्मली किसी भी सीडी में या पेन ड्राइव में डाल कर देते हैं, लेकिन कोर्ट में सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है कोर्ट को ये बातें समझाने की उसके अंदर क्या लिखा हुआ है, क्या बातें हैं। ये तो पॉसिबल है नहीं, कोर्ट हर बार जब भी हमको सुनेगी तो उन चीज़ों को वहाँ लगा कर सुनेगी और फिर उसको उसके ऊपर कोई बात कहेगी या कोई आर्गूमेंट होगी। तो इसलिए हमको कोई भी अगर ऑडियो वीडियो देनी है तो अगर उसमें कोई वॉइस है तो उसको टाइप करा कर दीजिए। टाइप कराने का तरीका कैसे है, जैसे ए ने ये बात कही, बी ने उसके बाद ये बात की, ऐसे सीक्वेंस में देना, जगह जगह उसके सेकंड और मिनट भी लिखने हैं कि भी इतने मिनट इतने सेकंड पे ये बात कही गई है। थोड़ी थोड़ी देरी पर आप उसको लिखिए। कोई बात गुस्से में कही गई है तो ब्रैकेट में लिखिए गुस्से में, कोई बात प्यार से कही गई है या शर्मा कर कही गई है तो उसको ब्रैकेट में लिखें। जगह जगह उसमें फ़ोटोग्राफ भी लगाएं, जो वीडियो से आप स्नैप शॉट के ज़रिए आप लेंगे तो इससे थोड़ी जेन्युइनिटी भी आती है, पता भी लगता है कि इस सिचुएशन में ये बात की गई है। अगर कोई ऐसी वीडियो रिकॉर्डिंग है जिसमें आवाज़ नहीं आती है तो उसकी आप क्या करेंगे, वीडियो चला करके स्क्रीन शॉट लेंगे और उन शॉट्स को वहाँ लगाएंगे।
तो इससे कोर्ट को समझाने में आसानी होगी, बताने में आसानी होगी। तो ये कोर्ट में लगाने का तरीका है। इसके अलावा कोई भी आप चैट लगाते हैं या फिर आप audio video recording लगाते हैं, उसका sixty five B एविडेंस एक्ट का एक सर्टिफिकेट भी लगता है। सर्टिफिकेट एक सिंपल होता है, उसमें ना तो किसी स्टैम्प पेपर की ज़रूरत है आपको और ना ही आपको किसी प्रकार से और इसको अटेस्ट करने की ज़रूरत है। एक सिंपल है, कोर्ट का ऊपर नाम आएगा, केस की डिटेल आएगी, नीचे आपको लगता है कि I am certified that this evidence is taken by from internet या किसी वेबसाइट से लिया है या मोबाइल से लिया है, किस डेट को लिया है, कोई ऑडियो है या video recording है, और साथ में इट्स जेन्युइन, ये जेन्युइन है। आप ऐसे करके अपने नीचे सिग्नेचर कर देते हैं। सिंपल सा सर्टिफिकेट बनता है, ज़्यादा कुछ नहीं लिखना होता कि भाई ये चीज़ें हैं, ये मैंने यहाँ से लिया और मैं कोर्ट में दे रहा हूँ, ये बिल्कुल जेन्युइन है। अब बात करते हैं फोरेंसिक लैब की। देखिए, आप चाहे तो कोर्ट में इसको दे करके और ये सिक्सटी फाइव पी का सर्टिफिकेट लगा करके अपना पल्ला झाड़ सकते हैं। सामने वाली पार्टी ऑब्जेक्शन करती है तो उसको फोरेंसिक लैब में भेजा जाएगा और वहाँ से टेस्टिंग होगी। वो ऑब्जेक्शन नहीं करती है तो बात को ऐसे रहने दें। अब ऑब्जेक्शन को देखिए, अगर ओरली ऑब्जेक्शन करते हैं तो आप नॉर्मली चुप रहिए, ज़्यादा कुछ मत बोलिए कि ओरली ऑब्जेक्शन की कोई भी वैल्यू नहीं है। अगर रिटर्न में ऑब्जेक्शन करते हैं तो कोर्ट अगर कोई डायरेक्शन देता है तो उसको मानिए। इसके अलावा आप ज़रूरी नहीं है कि कोर्ट के थ्रू ही कराएं, प्राइवेट भी बहुत सारी लैब होती हैं, आप वहाँ भी जा सकते हैं, कुछ आपका पैसा खर्च होगा, वे आपको एक सर्टिफिकेट इशू करके देंगे। कोई वॉइस है तो उसको टाइप करके बाकायदा देंगे और उसके अंदर सर्टिफिकेट देंगे कि ये जेन्युइन है और यहीं बनी हुई है। तो अगर आपका केस कुछ इस तरह का है कि उसमें इन चीज़ों की बहुत ज़्यादा वैल्यू है तो किसी प्राइवेट लैब में जाइए, वहाँ इनको बनवाइए और उसका सर्टिफिकेट लेकर के तब कोर्ट में केस डालिए। अब बात करते हैं कि पुलिस अपनी कस्टडी में इसको कैसे लेती है। कोई अगर कंप्लेनेंट है तो सिंपल वो एप्लीकेशन लगाता है कोर्ट के अंदर कि मेरे साथ गलत हुआ तो वो अपना एविडेंस दे ही देता है। अक्यूज है उससे कोर्ट वैसे ले लेती है या फिर नाइन्टी वन सी आर पी सी का उसको नोटिस देती है तब लेती है। इसके अलावा थर्ड पार्टी से भी ले सकते हैं। थर्ड पार्टी मतलब जैसे कि आप कोई शॉपकीपर है, आपको दुकान खोलकर बैठे हुए हैं और आपने सीसीटीवी कैमरे लगाए हुए हैं और रोड पर कोई क्राइम हो गया तो जो आपका डिवाइस है उसके लिए कोर्ट आपको भी नोटिस देती है नाइन्टी वन सी आर पी सी का और आपसे डिवाइस की कॉपी ले सकती है या फिर आपका डिवाइस भी ले सकती है। अब ये देखिए कि लोग बाग सोचते हैं कि यार अगर मैंने अपना डिवाइस दिया तो मेरा नुकसान हो जाएगा, मैंने पैसे भाई इतने सारे इसमें खर्च किए हुए, या फिर कोई मोबाइल है किसी यार दोस्त का तो भी देने से हिचकता है। दोस्तों बिल्कुल ना घबराएं, आप अगर कोई भी अपनी चीज़ ऐसी कीमती पुलिस को देते हैं तो उसकी रिसीविंग लेंगे और आपको उसकी वैल्यू का पैसा भी मिलेगा, ये नहीं कि पैसा नहीं मिलेगा। डीसीपी ऑफिस या एसएसपी ऑफिस आपको पैसा देगा। आपको एक एप्लीकेशन लगानी है कि ये डिवाइस मैंने इतने में ख़रीदा था और आज इसकी वैल्यू इतनी है, तो पूरा पैसा मिलेगा आपका, चाहे वो जो भी चीज़ आपने दी है वो पुरानी हो, लेकिन उसकी जो आज की मार्केट वैल्यू हो उसके अकॉर्डिंग आपको पैसा मिलेगा। तो इसलिए देने से बिल्कुल ना घबराएं, किसी की मदद करनी हो तो वैसे खुलकर सामने आए।
अब बात करते हैं कि अगर पुलिस कस्टडी में ये चीज़ें नहीं ले, आप कंप्लेनेंट हैं, आपने केस किया हुआ है, पुलिस अपनी कस्टडी में चीज़ें नहीं ले रही है, तो आपको क्या करना है, कोर्ट के अंदर एप्लीकेशन लगानी है। सेक्शन 156 सब क्लोज 3 सीआरपीसी। नॉर्मल आप सोचेंगे कि ये तो केस करने के लिए होता है, केस करने के लिए भी होती है, साथ में मजिस्ट्रेट साहब को डायरेक्शन के लिए भी होती है। तो ऐसे में अगर कोई क्रिमिनल केस है तो कोर्ट में एप्लीकेशन लगा करके आप ये चीज़ कोर्ट के थ्रू भी आईओ को दे सकते हैं। अपनी कॉपी एक ज़रूर रखें अपने पास। अब बात करते हैं कि ये मान्य कब नहीं है। देखिए, अगर आप मीडिएशन सेल के अंदर कोई भी ऐसी रिकॉर्डिंग करते हैं तो वो मान्य नहीं है। मीडिएशन सेल हमेशा हाई कोर्ट के अंडर में आता है। कोर्ट के अंदर जो मीडिएशन सेल होते हैं या फिर गवर्नमेंट ने, जो स्टेट गवर्नमेंट ने जगह जगह खोले होते हैं, मैं उन्हीं की बात कर रहा हूँ। उसके अंदर अगर आप कोई भी रिकॉर्डिंग करते हैं तो उसकी कोई भी गारंटी नहीं है, क्योंकि उन्होंने साफ कहा हुआ है कि आदमी समझौता जब भी करेगा जब सामने वाला अपनी गलती मानेगा, इसको स्वीकार करेगा, उससे पहले कोई समझौता हो भी नहीं सकता है। तो ऐसे में अगर कोई अपनी गलती मानता है तो हम उसकी रिकॉर्डिंग मान्य नहीं करेंगे, यानी कि आप उसका मिसयूज़ करें, तो इस बात को भी ध्यान रखिएगा। अब बात करते हैं कि मोबाइल रिकॉर्डिंग अगर आपने की है और उसको लगा रहे हैं तो उसके अंदर क्या चीज़ का ध्यान रखना चाहिए। देखिए, अगर कोई मोबाइल रिकॉर्डिंग आप लगा रहे हैं कोर्ट के अंदर तो उसके अंदर आपको क्या करना है, कोर्ट से उसकी डिटेल की और डायरेक्शन लेनी है। डिटेल की डायरेक्शन के लिए आप क्या करेंगे, सेक्शन वही क्रिमिनल केस में 91 सीआरपीसी और अगर सिविल केस है तो 151 सीपीसी में एप्लीकेशन लगाएंगे, कोर्ट उसमें डायरेक्शन देगी। अब सपोज कीजिए आपने अगर शाम को 4 बजे किसी से बातें की और आपने 1 मिनट 5 सेकंड बात की है, तो जब आप कॉल डिटेल मंगाते हैं तो वो भी 1 मिनट 5 सेकंड की ही आपकी डिटेल आ जाएगी, कितने मिनट आपने बात की है। अब बात करते हैं इन चीज़ों की कि ये जो डिटेल आप मंगाते हैं कोर्ट से एप्लीकेशन लगाकर, वे कितने टाइम में ली जा सकती है। नॉर्मली 1 साल के अंदर ये चीज़ें कोर्ट से ली जा सकती हैं। वैसे पहले 3 साल में मिलती थी, अब कोर्ट ने इसको 1 साल किया हुआ है। लेकिन अगर मैं जनरली बात करूं तो हर कंपनी के पास इसका 5 साल तक का रिकॉर्ड होता है। अब ये कोर्ट ने पता नहीं 1 साल के लिए क्यों किया हुआ है, ये तो बात मेरी भी समझ से बाहर है। जब 5 साल तक का रिकॉर्ड कंपनी के पास होता है और वो हर मोबाइल की लोकेशन और उसमें जो भी बात की गई है वो उसकी ड्यूरेशन अपने पास रखते हैं, तो कोर्ट पता नहीं क्यों 1 साल के लिए करती है। हालांकि मेरे पास कोई अगर ऐसा कोई केस आया तो ज़रूर उसके लिए ऊपर हाई कोर्ट जाऊंगा और वहाँ से कोई जजमेंट पास करूँगा, लेकिन वो केस के ऊपर डिपेंड करता है कि क्लाइंट ऊपर जाना चाहता नहीं है। लेकिन आपके पास भी अगर ऐसा कोई केस है तो बेशक ऊपर जाए, ये बात बिल्कुल जेन्युइन है कि 5 साल तक का रिकॉर्ड होता है ऊपर हर कंपनी के पास। अब दोस्तों बात करते हैं कि हम ये केस करते वक्त या केस में इन चीज़ों को देते वक्त क्या सावधानियां बरतें। जैसे कि मैंने आपको बताया कि भी 1 साल तक का टाइम होता है तो कोर्ट के अकॉर्डिंग, तो आप 1 साल के अंदर ही एप्लीकेशन लगाएं और अपनी डायरेक्शन लें। इसके अलावा जो whatsappchat की बात करते हैं तो whatsappchat नॉर्मली अगर किसी ने डाली हुई है, डिलीट नहीं की है, तो हमेशा उसका रिकॉर्ड रहता ही है कंपनी के पास। हाँ, अगर कोई डिलीट करता है तो वही डिलीट होने के बाद वो अगले 5 साल तक रहता है, चाहे इसमें फेसबुक आए चाहे व्हाट्सअप आ गया, सब चीज़ें आ गई।
अब बात करते हैं मेमोरी कार्ड की। जिस मेमोरी कार्ड में बना उसको संभाल कर रखें। कोशिश करें कि चीज़ मेमोरी कार्ड के अंदर बने, ना कि फ़ोन की मेमोरी के अंदर, क्योंकि मेमोरी कार्ड आप निकाल करके दे सकते हैं। अगर मेमोरी कार्ड के अलावा आपके फ़ोन डिवाइस के अंदर है या फ़ोन मेमोरी के अंदर है तो आपका पूरा फ़ोन ही देना होता है। तो कोशिश करें कि मेमोरी कार्ड के अंदर ये चीज़ें बनाएं। इसके अलावा अगर पुलिस को कोई भी आप चीज़ देते हैं तो उसकी रिसीविंग ले, बिना रिसीविंग के पुलिस से कोई भी चीज़ ना दे। पुलिस मजबूर है आपको देने के लिए, लेकिन ऐसी गलती ना करे कि बाद में ले लूँगा, कल ले लूँगा, जब दी चीज़ उसी वक्त रिसीविंग ले। कोर्ट में एप्लीकेशन के लिए मैं आपको बताया कि अगर क्रिमिनल केस है तो 91 सीआरपीसी, अगर सिविल केस है तो 151 सीपीसी में एप्लीकेशन लगाएं। अगर पुलिस नहीं लेती है तो आप कोर्ट में एप्लीकेशन लगा सकते हैं। इसके अलावा कोई भी डिवाइस आप किसी को देते हैं या कोई audio video recording देते हैं, चैट देते हैं, उसकी कॉपी अपने पास ज़रूर रखें, क्योंकि वो बाहर उस सामने वाले पार्टी से डैमेज भी हो सकती है, तो अपने पास होनी चाहिए। कोशिश करें कि जो प्राइवेट लैब हैं उनमें पहले टेस्टिंग कराएं, क्योंकि गवर्नमेंट का कोई भरोसा नहीं है, सामने वाली पार्टी उसको ख़रीद भी सकती है जब उसको पता लगता है तो। तो ऐसे में इस चीज़ का भी ध्यान दें। कोर्ट के अंदर कोई भी चीज़ आप ऐसी लगा रहे हैं, दे रहे हैं, तो 65 B का सर्टिफिकेट भी ज़रूर लगाएं, साथ में उसको एग्जिबिट भी करवाना है। सिर्फ दे दिया एग्जिबिट नहीं कराया तो कोई फ़ायदा नहीं है। इसके अलावा कोर्ट को ये बताने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है कि ये चीज़ आप कहाँ से लेकर आए। इसके लिए काफ़ी जजमेंट्स भी हैं, लॉ भी है। आप अगर कोई भी एविडेंस कहीं से भी कलेक्ट करके लेकर आते हैं तो उसके लिए कोर्ट बाउंड नहीं है कि आप कोर्ट में बताएं कि मैंने कैसे लिया, कहाँ से लिया। आप कह सकते हैं डिटेक्टिव से लिया, आप किसी भी अनजान आदमी से लिया, लेकिन चीज़ जेन्युइन इसके अंदर ही बनी हुई है, तो उसके लिए बताने की ज़रूरत नहीं है, नहीं तो फिर कोई एविडेंस कलेक्ट ही नहीं करेगा। और ये अच्छी बात है कि हमारे देश के अंदर ये फैसिलिटी दी हुई है। अगर विदेशों की बात करें तो विदेशों में नहीं है, जैसे अमेरिका, जापान, इन जो जगह में आप रिकॉर्डिंग के सामने वाले की नहीं कर सकते। अगर आप करते हैं तो पहले उल्टा आप ही के ऊपर एफ होती है। तो हमारे देश के अंदर ऐसी फैसिलिटी मिली हुई है, अच्छी बात है, इन चीज़ों का प्रयोग करें, इनसे ज़्यादा क्लियरिटी आती है, ज़्यादा केस अच्छी तरह से साफ़ हो जाता है। तो आशा करता हूँ आपको मेरी जानकारी पसंद आई होगी। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में नई चीज़ के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।